दोस्तों नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल, The Creative Eye में आपका स्वागत है। दोस्तों सल्मान खान अक्सर किसी न किसी वजह से खबरों में आही जाते हैं। अपनी फिल्मों के साथ साथ वहनिजी जिन्दगी की वजह से भी सुर्खियों में रहते हैं। आज मिथुन चक्रवर्ती के बेटे नमाशी ने उन्हें लेकर कुछ ऐसा कह दिया, कि सभी हैरान हो रहे हैं। बॉलीवुड की सुपस्टा सल्मान खान फिल्म इंडस्ट्री में अपनी दरिया दिली के लिए जाने जाते हैं। उन्हें कई लोगों का गौड़ फादर भी माना जाता है। वर्ती ने हालगी में अपने एक इंटर्व्यू के दौरान सल्मान से जुड़ा एक मज़ेदार बाते शेयर किया। उन्होंने बताया कि एक बार वो सेट पर सल्मान से मिलने के लिए पहुचे थे। लेकिन उस दौरान नमाशी ने कुछ ऐसा कर दिया कि सल्मान ने उन्हें सेट से बाहर निकालने की धंकी दे दी। हालां कि सल्मान ने उन्हें ये धमकी अपने दबंगई अंदाज में नहीं, बलकि मजा किया अंदाज में दी थी. नमाशी ने बताया, मैंने अपनी फिल्म बैड बॉय की शूटिंग पूरी की थी, और सल्मान भाई उस समय फिल्म प्राधे की शूटिंग कर रहे थे. मैं सल्मान भाई से मिलने गया था, उन्हें देखा और मैं उनके पास जाकर उनके पैर चुए. नमाशी ने कहा इसके बाद सल्मान ने उन्हें डाटते हुए गले लगा लिया. नमाशी ने बताया, उन्होंने मुझे गले लगाते हुए कहा कि, मैं तुम्हारी उमर का ही हूँ ये सब मेरे साथ मत किया करो, अगर मेरे साथ दुबारा ऐसा किया, तो मैं तुम्हें सेट से बाहर फेक दूनगा इसलिए रूल नमबर वन, सल्मान के कभी पैर मत चुओ इस बातचीत में नमाशी ने स्वीकार किया कि उनके पिता मिथुन चक्रवर्ती की वजह से उन्हें फिल्म इंडस्ट्री की तरफ से काफी मदद मिली है उन्होंने बताया कि अमिताब बच्चन तक अकसर उनके पिता मिथुन चक्रवर्ती से उनका हालचाल पूछते रहते हैं नमाशी ने कहा कि जब भी उन्हें या उनके भाई को किसी भी तरह की सलाह की जरूरत पढ़ती है तो सल्मान खान हमेशा उनके साथ होते हैं आजकल मिथुन पुत्र नमाशी यश्राज फिल्म्स के साथ एक फिल्म में काम कर रहे हैं दोस्तों ऐसे नई नई अपडेट पाने के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल वाला आइकन बटन दबाएं इस चैनल से जुड़े रहने के लिए धन्यवाग